Hello friends, welcome to my official YouTube channel study material A to Z army DSSC group C recruitment 2022। दोस्तों ये रिक्रूटमेंट आपका टोटल 60 पदों पे ये रिक्रूटमेंट आपका निकला था और इसके आपको बड़ी खुशखबरी आ चुकी है कि आपका रिजल्ट जो है, यानी अर्थात आपका जो रिटन एग्जाम का जो रिजल्ट है, जो कैंडिडेट पास किए थे वो आपका जारी कर दिया है। तो दोस्तों पूर्णतः कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं। काफ़ी सारे कैंडिडेट थे, उनकी क्वेरीज आ रही थी कि सर डीएसएससी के बारे में आप जो कि बताइएगा। तो दोस्तों पूरी डिटेल आपको सबसे पहले कोई भी जानकारी होती है वो चैनल पे आपको अपडेट कर दी जाती है, तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रख लीजिएगा। आने वाली सारी अपडेट सबसे पहले आपको चैनल पे अपडेट सबसे पहले की जाती है। सो गाइज, कोई भी आपका ऑफलाइन रिजल्ट जारी किया जाता है या फिर नोटिस होता है, ये मैं आपको टेलीग्राम पे फॉरवर्ड कर देता हूं और आपको अपडेट करता रहता हूं। लगातार आपसे बातचीत भी यहां पे आपकी पूर्णतः कम्प्लीटली जो राय होती है वो लेता रहता हूं। और ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपकी सरलता के लिए मैंने डाल दिया है, आप यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं। और आपके लिए डाउट ग्रुप भी बना हुआ है, तो आप डाउट ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। सो गाइस, सबसे पहले आप देखिएगा ये है डीएसएससी का आपका स्किल के लिए आपका लेटर आया है, जो कि आप देख सकते हैं ये यहाँ पे सुनील भाई हैं जिनका यहाँ पे आपका लेटर आया है। तो आप देख सकते हैं कि एक तो ये आपका लेटर है और इसके अंदर क्या है, फिर हम जो आपकी पूरी जो डिटेल आपकी क्वेश्चंस हैं, क्वेरीज हैं, वो भी ले लेंगे। सो गाइस, ये आप यहाँ पे जो कि लेटर देख पा रहे हैं और ये देखिएगा डेट ऑफ स्किल टेस्ट। और इसमें अगर हम बात करते हैं तो एक तो आपके जो भी कैंडिडेट हैं, कोई क्वेरीज होती है आपकी, आप पर्सनली जो भी डाउट है तो यहाँ पे आप अपना नंबर जो कि इस नंबर पे आप कॉल करके पूछ सकते हैं। इन्होंने नंबर भी दिए हैं अच्छे से। और ये देख सकते हैं कि स्किल टेस्ट का आपका लेटर है दोस्तों जो कि आपका आया है और ये आपका एलडीसी के लिए कैंडिडेट को इनवाइट किया गया है। और ये आपका लेटर यानी आपकी जो कट ऑफ की अगर हम बात करते हैं तो दोस्तों आपकी कट ऑफ यहाँ पे मिनिमम क्वालिफिकेशन मार्क्स आपके जो जिन कैंडिडेट ने 40% स्कोर किया, परसेंटेज की बात है कि आपका जितना भी पेपर था उसका 40% आपने अगर यहाँ पे गेन किया है, आपने जो कि पाए हैं, तो दोस्तों आप यहाँ पे जो कि स्किल के लिए यहाँ पे एलिजिबल हुए हैं। उसके बाद यहाँ पे आपका दो एक नंबर पार्ट है जिसमें आपको एलडीसी के अंदर टाइपिंग होने वाली है और इसके बाद पार्ट बी है जिसमें आपका एक्सेल के लिए 10 मार्क्स दिए जाएंगे, पावर पॉइंट के लिए आपको 10 मार्क्स दिए जाएंगे, टोटल 20 मार्क्स यहाँ पे आपका। और ये दोस्तों आपकी जो रिक्रूटमेंट है इसमें आपका स्किल भी होना है और आपके डॉक्यूमेंट के लिए भी यहाँ पे रिक्वायर्ड की गई है कि कैंडिडेट जो है 8 बजे का इनको टाइम ड्यूरेशन दिया गया है। Candidate ID proof, Aadhaar card.
और दोस्तों काफ़ी सारे कैंडिडेट लिस्ट के बारे में पूछ रहे थे, तो हम लिस्ट के बारे में भी डिस्कस करने वाले हैं। आरटीपीसीआर रिपोर्ट भी आपको दोस्तों यहाँ पे तीन दिन पहले की आपकी होनी चाहिए, उसके ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। उसके बाद यहाँ पे नंबर दिए गए हैं और ये आपका पूर्णतः दोस्तों ओरिजिनल यहाँ पे लेटर आया है। दोस्तों काफ़ी सारे कैंडिडेट के जो कि कमेंट आ रहे थे, क्या सर एमटीएस का आ गया? तो बिल्कुल दोस्तों, जिनके भी आपके यहाँ पे एग्ज़ाम कंडक्ट हुए थे तो उन सभी का आपका लेटर आना स्टार्ट हो चुका है। कई बार कैंडिडेट के पास लेटर पहुंचा नहीं होगा, लेकिन लेटर जिनका भी जो क्वालिफिकेशन होगा, जिन्होंने क्लियर किया है तो उनका लेटर आ जाएगा। अब Result list दोस्तों अगर वहाँ पे लगी है तो आप मुझे सेंड कर देना। दोस्तों कम ही चांस है कि आपकी Result list लगी है इसके जो हो, और अगर किसी के पास मिलती है तो आप मुझे यहाँ पे अपडेट कर सकते हैं। ये मेरे व्हाट्सअप नंबर है जिसे आप मुझे बता सकते हैं, Result list आप सेंड कर सकते हैं और मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे इस लिस्ट को सेंड कर दूंगा। लेकिन अभी जिनके लेटर आ रहे हैं तो उनके लिए यहाँ पे सभी को दोस्तों बड़ी खुशखबरी की बात है, उनका यहाँ पे सिलेक्शन जो कि हो चुका है स्किल के लिए। और यहाँ पे जिन कैंडिडेट ने इन्होंने ये भी कहा है कि हम इनको स्किल के लिए बुला रहे हैं। तो दोस्तों आपके लिए ये एक अपडेट थी जो कि, और जिनका नहीं आया है तो वेट ही करना होगा, कोई इलाज नहीं है। और ये आप कॉल वगैरह पर कंफर्म कर सकते हैं, अपना रोल नंबर वगैरह सारी चीज़ें आप डिटेल देकर कुछ भी पूछ सकते हैं। सो गाइज अब जिनका यहाँ पे लेटर नहीं आया और कॉल वगैरह कुछ करें तो आप मुझे अपडेट कर देना। सो गाइज आपको ये अपडेट करना था, काफ़ी सारे कैंडिडेट बोल रहे थे कि सर आप डीएसएससी के बारे में क्यों नहीं बताते हो, तो मेरे पास जो भी अपडेट होती है तो मैं अपडेट करता हूँ। लेकिन कई बार क्या होता है कि दोस्तों कई बार लेट अपडेट हो जाती है, इसके पीछे यहाँ पे कई कारण होते हैं। सो गाइज हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अगर वीडियो अच्छी लगी हो, इसी प्रकार आप वीडियो चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और आपका I hope सभी का डाउट भी क्लियर हो गया होगा। तो दोस्तों आपके लिए नई वीडियो में हम जो मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।